अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। ये गोल्ड का चार्ट है। उन्नीस सौ उनचास डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। कल तकरीबन उन्नीस सौ तिरसठ डॉलर तक गोल्ड प्राइसेस चले गए थे। फाइनली गोल्ड ने एक छोटा सा कंसोलिडेशन तो दिखाया है। कंसोलिडेशन का मतलब ये नहीं है कि गोल्ड प्राइसेस जो है वीक जोन में चले गए हैं। कल मैंने आपको अपडेट दिया था, उन्नीस सौ अड़सठ का मैंने आपको रेजिस्टेंस बताया था Market Commentary के अंदर, जब गोल्ड उन्नीस सौ बावन तिरपन डॉलर के आसपास चल रहा था। उसके बाद ही गोल्ड ने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ के हाइज बनाए और मस्त क्रैक हुआ उन्नीस सौ अड़तीस डॉलर तक। अभी उन्नीस सौ उनचास पचास डॉलर के आसपास चल रहा है। अच्छी बात यह है कि वॉर से क्यूज़ लेना <laughs> गोल्ड ने बंद कर दिए हैं। जब तक कोई नया डेवलपमेंट नहीं होगा या कुछ नया सिनेरियो नहीं बनेगा वॉर के अंदर, फाइनली गोल्ड जो है अब स्टेबलाइज हो गया है और वॉर का इम्पैक्ट मोर और लेस ख़त्म होता जा रहा है, अनटिल अनलेस ऑफ कोर्स कोई नया कुछ सिनेरियो ना बने। आज शाम को छः बजे अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स हैं, फेड मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स है, Philly med Philly Fed manufacturing index. उसके बाद साढ़े सात बजे एग्जिस्टिंग होम सेल्स के डेटा है। उसके बाद रात को साढ़े नौ बजे फेडरल रिजर्व के चेयरमैन पावल की स्पीच है। तो मेन जो आज का मेन ट्रेंड डिसाइडर रहेगा वो फेडरल रिजर्व के चेयरमैन की स्पीच ही रहेगी। थोड़ा सा मूव्स डेटा के टाइम भी आ सकता है, बट जो मेन मूव्स आएंगे वो स्पीच के बाद ही आएंगे। अगर कुछ सिग्निफिकेंट उन्होंने कहा तो मैं आपको टेलीग्राम और Twitter पे अपडेट कर दूंगा, तो मेक श्योर आप मुझे टेलीग्राम और Twitter दोनों जगह फॉलो करते हो। टेलीग्राम पे मेरे नाम से काफ़ी फेक चैनल्स भी हैं, तो मेक श्योर आप जेन्युइन वाला ही ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अभी उन्नीस सौ उनचास डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का गोल्ड का सपोर्ट है उन्नीस सौ सैंतीस dollar, nineteen thirty seven, that will act as support today. Resistance will be at nineteen sixty five. Trend इसका अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है। It need to breach our support of nineteen thirty seven. उन्नीस सौ सैंतीस से अगर नीचे जाता है तो उन्नीस सौ तीस की तरफ जा सकता है। फ़िलहाल पॉजिटिव जोन में है।
सिल्वर का भी एक कल अपडेट दिया था मैंने आपको। सिल्वर का एक रेजिस्टेंस बताया था और उसमें लिखा भी था कि यही एक लक्ष्मण रेखा है, ये लक्ष्मण रेखा पार करेगा सिल्वर तो ही मार्केट पॉजिटिव जोन में जाएगा और गोल्ड के साथ पार्टी ज्वाइन करेगा। वो लेवल था तेईस पैंतीस का, हाई बना तेईस इकतीस का, उसके बाद लो बना बाईस अड़सठ का। तो हमारा कल की लक्ष्मण रेखा जो Market Commentary में आई थी उसने भी हमारा साथ दिया। Market Commentary और पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए मेरी टीम से बात कर सकते हैं। टीम का नंबर, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अभी चल रही है बाईस अट्ठासी के आसपास सिल्वर। एक अच्छा रिवर्सल सिल्वर ने दिखाया, रिवर्सल ही कहेंगे, एक ज़बरदस्त सेलिंग आई। एक ये जो इतनी ज़बरदस्त कैंडल बनी है ये वाली, इससे एक रिवर्सल की ही उम्मीद लग रही है। अब रिवर्सल होने के लिए थोड़ा सा और सिल्वर को मेहनत करना पड़ेगा। कितना मेहनत करना पड़ेगा आइए देख लेते हैं, क्योंकि मेहनत तो कामयाब होने के लिए करना ही पड़ता है। अब सिल्वर को कामयाब होना है तो उसको सपोर्ट ब्रेक करना पड़ेगा बाईस साठ का। If silver wants to succeed in selling, it need to breach the support of twenty-two sixty and sustain below that. Resistance है आज का तेईस पंद्रह। ट्रेंड इसका फ्लैट है currently, silver trend is flat. Crude oil पे आते हैं, एटी एट डॉलर के आसपास crude oil प्राइसेस चल रहे हैं। कल इन्वेंट्री आई थी, पॉजिटिव इन्वेंट्री आई थी, बट उस तरीके से मूवमेंट नहीं हुआ जिस तरीके से इन्वेंट्री आई थी। इन्वेंट्री आई थी यहाँ पे, ज़्यादा कुछ भी इन्वेंट्री के बाद हुआ नहीं, बस एक थोड़ा छोटा सा स्पाइक आया एटी एट एटी टू के आसपास। आज का सिल्वर का, सिल्वर कह रहा हूँ, आज का crude oil का रेजिस्टेंस है, resistance in crude oil prices at eighty nine dollar fifty cent, support will be at eighty six fifty. Trend इसका फ्लैट है तो रखिएगा ख्याल। अब आ जाते हैं यूरो पे। Currently euro is trading at five thirty five. Support five forty five का ब्रीच हो चुका है, ऑब्वियसली वीक जोन में जा चुकी है ये। फाइव फोर्टी फाइव का सपोर्ट था, now it had entered in weak zone. Support now stands at four ninety, चार सौ नब्बे का आज का सपोर्ट है। Resistance will be at five seventy.
Trend have changed from positive to negative, but market is extremely fragile, especially dollar index. It is moving too wild nowadays, so please remember these levels are very fragile, so trade accordingly. British pound पे आते हैं। 2130 का कल का सपोर्ट था, support has been breached, now it has entered in weak zone, so let's find out new support, shall we? 2080 का आज का सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है आज का 2170 का। ट्रेंड हो गया है पाजी वीक, तो रखिएगा ख्याल। क्रिप्टो नाल नज़र मार लेते हैं अपन। सबसे पहले बिटकॉइन 28,260 डॉलर चल रही है, पॉजिटिव जोन में ही है अभी। It need to breach the support of 27,800। Once Bitcoin breach that support and sustain below that, then only we will see weakness in Bitcoin. Resistance at 28,500. फिलहाल इसका ट्रेंड है फ्लैट। अब आ जाते हैं एथेरियम पे। 1550 डॉलर के आसपास एथेरियम चल रही है। आज का रेजिस्टेंस है 1580 डॉलर का। 1580 will act as resistance now. Support at 1510. Trend हो चुका है इसका वीक, तो रखिएगा ख्याल। बाकी paid signals की जानकारी और Market Commentary की जानकारी के लिए आप मेरी टीम के साथ बात कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आता है, दोनों का एड्रेस आपको स्क्रीन पे दिख रहा है और लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर भी अवेलेबल है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।